तो कल जैसे कि आप लोग यज्ञ किए, उसके बाद कुछ असर हुआ लग रहा है?
उन आप लोग के माध्यम से वहाँ तक हमारी बात पहुँच पाई और इसका आज आपको रिस्पॉन्स दिख रहा है। देखिए इनिशियली आज ही वेरी फर्स्ट डे, आज ही से नेक्स्ट डे से काम स्टार्ट हो चुका है मॉर्निंग से।
मुझे मेरे मन में एक उम्मीद जागी है कि हाँ, हमारी बातों को सुना जा रहा है।
कोशिश हमारी थी कि जो परेशानी वो दिखाए, उसके असर ये हुआ कि निगम की जो टीम आज सुबह आती है और साफ़ सफाई शुरू कर देती है। कुछ महिलाएं बोल रही थी कि अब छठ बनाना मुश्किल है, अब कैसा लग रहा है?
हाँ हाँ, मना सकते हैं अब।
तो आज सुबह से हमारी स्वच्छता की गैंग लगी हुई है नक्टा तालाब सफाई करने के लिए।
अभी देखते हैं कि काम कितना और किस तरीके से होता है।
उर्दू के एक अजीम शायर है, उनके चंद अशार ये हैं कि कौन सीखा है ऐसी बातों से, हर आदमी को एक हादसा ज़रूरी है। हादसा से मुराद इस वीडियो में ये है खबर, हादसा से मुराद है खबर। हमने खबर बनाई थी कल Kurud बस्ती से नक्टा तालाब की, कि ये तालाब चार पाँच साल से इंतज़ार कर रहा है कि मेरे इस तालाब का कब सौंदर्यीकरण होगा, कब इसकी साफ़ सफाई होगी। और हमारी खबर बनाने के बाद ये अपडेट आता है कि निगम की टीम यहाँ पर सुबह पहुँचती है और साफ़ सफाई शुरू कर देती है। साफ़ सफाई शुरू है और हम मौके पे मौजूद हैं ये देखने के लिए कि किस तरह से सफाई हो रही है, कितने आदमी लगे हुए हैं निगम के इस तालाब को साफ़ सफाई करने में, क्योंकि जिस तरह की स्थिति है तालाब की, इसमें एक लंबा समय लग सकता है, एक अच्छी खासी टीम लगेगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोग लगेंगे, तब जाके जल्द से जल्द इस तालाब की सफाई हो सकेगी। क्योंकि काफ़ी लंबे समय पर यहाँ पर जलकुंभी का जो ये आप देख सकते हैं कि एक साया सा हो चुका है इस पूरे तालाब में, पूरा हरा भरा हो चुका है, जलकुंभी इस तरह से जम चुके हैं कि इसे साफ़ करने में भी एक लंबा समय लग सकता है। तो हम ये भी अपडेट लेंगे कि कितना समय इसमें लग सकते हैं। और जैसे कि बताया जा रहा है कि कल सुबह के समय से यहाँ पर सात बजे से नगर निगम की टीम आएगी और लगातार इसे साफ़ सफाई का काम शुरू कर दिया जाएगा। उसमें भी अपडेट लेंगे कि कितने लोग आएंगे, कितना समय लग सकता है। निगम के किसी एक जिम्मेदार व्यक्ति से भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। और यहाँ की जो स्थानीय महिलाएं हैं जो कल सद्बुद्धि यज्ञ कर रहे थे इस चीज़ को लेकर कि कब नगर निगम तक की आवाज़ जाएगी हमारी, और ये जो तालाब की समस्या है जो एक काफ़ी चार पाँच साल से एक लंबी समस्या है, जो इस तरह की स्थिति पैदा कर दी गई है तालाब की, वो कब ठीक होगा और कब हम अच्छे से पूजा पाठ और विसर्जन की जो चीज़ें हैं वो अच्छे से कर सकेंगे। जैसे महिलाओं ने कल बात में बताया कि यहाँ पर हर साल छठ की छठ पर्व का जो है त्यौहार है वो काफ़ी धूमधाम से मनाया जाता है। लगभग पाँच से छः हज़ार लोग यहाँ पर जुड़ते हैं छठ पर्व को बनाने के लिए। तो आइए चलते हैं उन महिलाओं से भी बातचीत करेंगे, वो भी मौके पे मौजूद हैं, सारी चीज़ों को देख रहे हैं। और यहाँ की जो छठ समिति है जो हर साल अपने श्रम से सारी चीज़ों को ठीक करके छठ पर्व भी अच्छे से मनाते हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। तो आइए चलते हैं। तो कल जो सद्बुद्धि यज्ञ कर रहे थे तमाम महिलाओं से मैंने बातचीत किया था, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। तो कल जैसे कि आप लोग यज्ञ किए, उसके बाद कुछ असर हुआ लग रहा है?
अ, हाँ, आज से तो असर दिख रहा है हमको कि मतलब थोड़ा साफ़ सफाई चालू हुई है। इसके लिए मैं सबसे पहले तो मीडिया वालों को बहुत-बहुत धन्यवाद दूँगी कि हमारी बात वहाँ तक पहुँची है उस चीज़ के लिए। और चाहती हूँ कि जैसे आज शुरुआत हुआ तो देखने में तो ऐसा लग रहा है कि दिवाली तक साफ़ सफाई हमारी अच्छी हो जाएगी, बट फिर भी मैं निवेदन रखूँगी इस चीज़ के लिए कि छठ के पहले साफ़ सफाई हो जाए। फिर भी एक बार मैं ज़रूर धन्यवाद करूँगी कि आज जो कुछ भी हो रहा है, थोड़ा बहुत जो साफ़ सफाई चल रही है, उससे एक उम्मीद जागी है कि हाँ, छठ से पहले हमारे लिए हमारी बात को सुना गया है, तो वो चीज़ बहुत अच्छा लग रहा है। बट हाँ, दिवाली तक हो जाए तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा।
छठ पर्व की तो एक समस्या थी, साथ में ये भी डर बना हुआ था कि बीमारियाँ, तमाम बीमारियाँ हो सकती क्योंकि जिस तरह का पानी दूषित हो चुका है तो वो भी थोड़ा खतरा कम लग नज़र आ रहा है।
जी। जी। अ, खतरा तो कम नज़र आ रहा है, ये चीज़ को मैं मानती हूँ, बोल सकती हूँ, मगर हाँ, फिर भी है कि एक बार आके सब देखें इस तालाब की उतनी साफ़-सफाई नहीं है। यहाँ उस पानी में हमको खुद, मैं खुद छठ करती हूँ तो उतरने से मुझे खुद को लगता है कि मेरे को स्किन प्रॉब्लम ना हो जाए। वो पानी हम लोग कुल्ला करते हैं जो वो पेट में जाएगा तो कुछ बीमारियाँ ना हो जाए करके ये डर बना रहता है। तो इसीलिए बस निवेदन था कि साफ़-सफाई ज़्यादा अच्छे से हो जाए, क्योंकि आप बाकी जगह जाइए, सब जगह के तालाब सुंदर दिखते हैं, तो अपने घर के सामने का तालाब ऐसा रहे तो खुद को भी नहीं अच्छा लगता, लोगों को भी अच्छा नहीं लगता है।
हम्म। निगम से शीर्ष लोग आए थे और उन्होंने बातचीत किया है और बोला है कि कल से सारी चीज़ें शुरू कर दी जाएगी, साफ़ सफाई का भी ध्यान रखेगा और पानी को भी साफ़ रखने की कोशिश की जाएगी, बाउंड्री वॉल का भी जो सारी चीज़ें हैं वो भी, वो सभी बात हुई है। तो ये सब कैसा आप सुनने के बाद लग रहा है?
अ, हाँ, उम्मीद जाग गई है एक तरह से। मैं यही चीज़ बोलूँगी कि कल की अपेक्षा जो मतलब था, मुझे मेरे मन में एक उम्मीद जागी है कि हाँ, हमारी बातों को सुना जा रहा है, सरकार द्वारा, निगम के द्वारा ये चीज़ हो रहा है, तो बहुत अच्छा है कि अगर हमारे लिए ये चीज़ हो रहा है तो उम्मीद जाग गई है कि हाँ, हो जाएगा।
कुछ महिलाएं बोल रही थी कि अब छठ बनाना मुश्किल है, अब कैसा लग रहा है?
हाँ हाँ मना सकते हैं। अब देख रहे हैं कि अब हो रहा है सफाई वगैरह तो अब सोच सभी सोचेंगे कि हो सकता है मना सकते हैं। और मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि जैसे बच्चों को बहुत डर है यहाँ पे तो ये बाउंड्री वॉल बहुत ज़रूरी है क्योंकि पाँच छः फीट की एकदम गहराई है।
जी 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 जी
अगर बच्चा का नीचे गिरता है ना तो पकड़ना मुश्किल होता है, बहुत ज़्यादा है।
जी।
बस यही कहना चाहती हूँ मैं।
छठ समिति के भैया जुड़े हुए हैं और लगातार ये भी हर साल आप अपने तरफ से साफ़ सफाई करते थे, पर आज जो है साफ़ सफाई शुरू हो गई है नगर निगम के तरफ से, तो क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले तो आप सबका मैं धन्यवाद करना चाहूँगा। कल जितनी भी मीडिया की टीम आई थी, आप लोग के ही वजह से, उन आप लोग के माध्यम से वहाँ तक हमारी बात पहुँच पाई और इसका आज आपको रिस्पॉन्स दिख रहा है। देखिए, इनिशियली आज ही वेरी फर्स्ट डे, आज ही से नेक्स्ट डे से काम स्टार्ट हो चुका है मॉर्निंग से। हम लोग भी सुबह से यहाँ पे हैं, काफ़ी अच्छी टीम लगी आज यहाँ पे और बात भी हुई हमारी निगम के अधिकारियों से, वो लोग भी आए थे सवेरे और उन हमसे जो अभी मदद हो सकेगी हम अभी भी करेंगे, हमने भी बोला है और कल से और बढ़ाएंगे लेबर यहाँ सफाई के लिए, कर्मचारी लोगों को इस स्टेप से बात हुई है।
तो ये अब उम्मीद लग रही है ना कि अब ये तालाब पूरे अच्छे तरीके से साफ़ सफाई हो जाएगा और जो आने वाला पर्व है वो भी महिलाएं अच्छे से बना सकेंगी।
हाँ, अब देखिए, अब आज जो है पॉजिटिव वाइब्स तो हमको आई है यहाँ पे देखते हुए, क्योंकि अच्छा माहौल था, सफाई अच्छे तरीके से सफाई चालू जो हुई है, और अगर इसी तरीके से सफाई होती रहेगी, मुझे लगता है कि इस बार जैसा हम जिस हमारी मानसिकता थी कि इस बार छठ मना पाएंगे कि नहीं मना पाएंगे यहाँ, अब वो धीरे धीरे पॉजिटिव वे में अब कन्वर्ट हो रही है। अब लग रहा है कि पहले की तरह हम वापस से यहाँ पे छठ का कार्यक्रम फिर से कर सकते हैं।
लगातार आप लोग पाँच साल से मेहनत कर रहे थे, बार बार आप निगम के दरवाजे खटखटा रहे थे, कई बार आपने ज्ञापन सौंपा, सारी चीज़ें की, उसके बाद भी खाना पूर्ति कर दिया जा रहा था, पर अब ऐसा हुआ कि अब ध्यान दिया जा रहा है यहाँ पर। कैसा सफ़र है, पाँच साल आप लोग लगातार इस चीज़ के लिए परेशान रहे।
देखिए, पाँच साल परेशानी तो रही ही रही, और प्लस आज एक उम्मीद जागी है, है ना। ये तो अभी शुरुआत है, अभी देखते हैं कि काम कितना और किस तरीके से होता है। अभी तो स्टार्टिंग तो हो गई है, चलिए स्टार्टिंग में तो आउटपुट अच्छा दिख रहा है, पर उम्मीद ये है कि ये चीज़ें जिस तरह से चालू हुई है उस तरह से चलती रहे।
स्टार्टिंग जी। जी।
चार साल से हमने हर तरीके से कोशिश की, शारीरिक रूप से, जिस रूप से हम यहाँ कर सकते थे तालाब के लिए कुछ भी, हर टाइप की समिति वालों ने मिलकर किया है। और इस बार हमने सबसे मेन सहयोग तो आप जैसे आप मीडिया का हमको बहुत बड़ा सहयोग मिला इस बार। हमने कल यज्ञ जो रखी थी उसमें सबसे बड़ा हाथ था, हमको सपोर्ट मिला है कल मीडिया से, कि उनके ही माध्यम से, आप सबके माध्यम से, जैसे कि कल आ, मुझे सबके तो पूरे नाम याद नहीं है, मतलब आठ नौ दस के आसपास में मीडिया चैनल्स वाले अलग-अलग थे। मेरे हिसाब से तो ये उसकी बहुत बड़ी then है जो कल कवरेज हुआ और आज जो एक्शन मोड में निगम आई। अभी देखते हैं फिलहाल कब तक कैसे कर रही है, पर उम्मीद तो है कि हो जाएगा इस बार। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये यहाँ की जो समिति थी, छठ समिति, उसके भैया थे, लगातार ये भी हर साल मेहनत करते थे, क्योंकि ऐसा होता था कि त्यौहार के दो दिन पहले खाना पूर्ति के लिए घास वगैरह साइड कर दी जाता था, फिर से यही प्रक्रिया और फिर से वही सारी चीज़ें, वही सारी समस्याएं, उसको लेकर महिलाएं भी बहुत परेशान थी। उन्होंने सद्बुद्धि यज्ञ भी कल किया। कोशिश हमारी थी कि जो परेशानी वो दिखाए, उसके असर ये हुआ कि निगम की जो टीम आज सुबह आती है और साफ़ सफाई शुरू कर देती है और ये बोलती है कि कल से लगातार इसमें साफ़ सफाई जारी रहेगा और कोशिश की जाएगी कि पंद्रह, दस पंद्रह दिन के बीच में ये पूरे तालाब को साफ़ कर दिया जाए, ताकि जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं, इस जो लंबे समय से परेशानी से जूझ रहे थे, इसका हल अच्छे से निकल जाए।
नक्टा तालाब का जैसा कि समाचार पत्रों के माध्यम से आदरणीय कलेक्टर मैडम ने संज्ञान लिया और हमारे आयुक्त महोदय श्री बजरंग दुबे सर को निर्देशित किए हैं, तो आज सुबह से हमारी स्वच्छता की गैंग लगी हुई है नक्टा तालाब सफाई करने के लिए। अब मौके पर जब सुपरवाइजर द्वारा निरीक्षण कराया गया तो ये देखा गया कि वहाँ पर जलकुंभी बहुत सारा है। मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाह रहा था कि नगर निगम BHILAI ने पिछले समय में, अभी गर्मी के समय में तालाब सफाई अभियान स्व सहायता से लोगों के श्रमदान से शुरू करवाया था। ढौर तालाब हम लोगों ने बहुत अच्छे से सफाई कराया, लेकिन ये जो नक्टा तालाब है, जो स्थानीय Kurud निवासी हैं उनके लिए निस्तारी का तालाब है, तो इस माध्यम से उन लोगों को पानी की आवश्यकता थी और गर्मी के दिनों में क्या था कि उसको साफ़ करने के लिए पानी सुखाना पड़ता, क्योंकि बहुत सारा लकड़ी था, कचरा था।
तो लोगों ने ये मांग किया कि बल्कि जो गर्मी के समय में जो हमारा नहर का पानी छोड़ा जाता निस्तारी के लिए, उसको उसमें भरा जाए। तो नहर का पानी भरा गया, इसके कारण वो ठीक से सफाई नहीं हो पाया है। आप हम लोग क्या कर रहे हैं, जो भी मैन पावर लगा के अच्छे से ढंग से सफाई कर रहे हैं, ताकि आने वाले त्योहारी सीजन लोग धार्मिक भावनाओं से उल्लास के साथ साफ सफाई करें। लेकिन मैं ये आपके चैनल के माध्यम से एक निवेदन करना चाहता हूँ, आप पूजा करो, धार्मिक भावनाओं से करो, लेकिन जिस तालाब की हम पूजा करते हैं, जहाँ पर हम रहते हैं, उस धार्मिक भावना का प्रयोजन करते हैं, साफ सफाई कौन करेगा? हम ही तो करेंगे ना। तो आप पूजा करो, सब कुछ करो, लेकिन साफ सफाई बना के रखो। क्या होता है, लोग, मैं अक्सर देखता हूँ वहाँ जाते पूजा पाठ करते सब कुछ करके वैसे छोड़ के चले आते हैं। मैं भी ब्राह्मण हूँ, मैं भी साफ सफाई करता हूँ। कहीं भी धर्मशास्त्र में नहीं लिखा है कि हम अपने पूजा पाठ के माध्यम से तालाबों को गंदा करें। आप उसको करिए, करके उसको हटाइए, हटाकर उसका खाद बनाइए, फिर पौधे में डालिए, ये है सही उद्देश्य। तो आप भी सहयोग करें, नगर निगम BHILAI भी पूरा कर रहा है।
बाकी इसमें आगे आगे क्या अपडेट रहेगा लगातार हम आपको दिखाते रहेंगे और बाकी के खबरों के अपडेट जानने के लिए आप लगातार KPnews से बने रहिए। शुक्रिया।